तीन बराबर योग्य उम्मीदवारों ने एक sales जॉब के लिए आवेदन किया। इंटरव्यू लेने वाले मिस्टर चौहान ने एक चुनौती दी, सबसे अधिक कंघियां बेचने वाला व्यक्ति को नौकरी मिलेगी। चुनौती यह थी कि तीन दिनों के भीतर पहाड़ी में किसी मंदिर को कंघियां बेचनी थी। तीन दिनों के बाद तीनों उम्मीदवार रमेश, दिनेश और नरेश लौटे और अपने परिणाम की रिपोर्ट करी। दिनेश ने कहा, सन्यासी ने मुझे डांटते हुए कहा, मुझे कंघी की जरूरत नहीं है, और उसने यह सिर को खुजलाते हुए कहा। मैंने उसे बताया कि कंघी उसे खुजलाने में मदद करेगी और उसने एक कंघी खरीद ली। नरेश ने बोला, मैंने इससे बेहतर किया। चौहान ने पूछा, तुमने ऐसा कैसे किया? नरेश ने कहा, मैंने देखा कि मंदिर की ओर चलते समय तेज हवाओं के कारण आगंतुकों के बाल बहुत अस्तव्यस्त होते हैं। मैंने सन्यासी को आगंतुकों को कंघी उपहार में देने के लिए राजी किया ताकि वे अपनी पूजा के दौरान साफ सफाई कर सकें, और सन्यासी ने परीक्षण के रूप में दस कंघियां खरीदी। रमेश ने कहा, मैंने दोनों से अधिक बेची। मिस्टर चौहान ने पूछा, तुमने कितनी बेची? रमेश ने कहा, हजार कंघियां। मिस्टर चौहान ने कहा, वाह, तुमने ऐसा कैसे किया? रमेश ने कहा, मैंने सबसे बड़े मंदिर के प्रमुख साधु से मुलाकात की और भक्तों को एक पवित्र पूजा स्थल प्रदान करने के लिए आभार व्यक्त किया। वे बहुत उदार थे और उन्होंने कहा कि उन्हें भी अपने भक्तों को उनके समर्थन और समर्पण के लिए उनकी भी सराहना करना चाहेंगे। मैंने उन्हें लकड़ी की कंघी दिखाई जिस पर मैंने अलग अलग उपदेश की नक्काशी की थी। मैंने उन्हें बताया कि लोग रोजाना कंघी का उपयोग करेंगे और यह उन्हें अच्छे काम करने का एक निरंतर स्मरण रखेगी। उन्हें यह विचार पसंद आया और उन्होंने हजार कंघियां मंगवा लिए। दिनेश ने चिल्लाया, तुम भाग्यशाली थे। मिस्टर चौहान ने कहा, बिल्कुल नहीं, उसके पास एक योजना थी, इसलिए उसने पहले ही कंघी की नक्काशी करवाई थी। सीखें, तीन अलग अलग उम्मीदवार हमें व्यापार उपलब्धि के विभिन्न स्तर दिखाते हैं। उम्मीदवार वन दिनेश ने सबसे बुनियादी स्तर प्रदर्शित किया, जो ग्राहक की व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करना है। सन्यासी की खुजली एक व्यक्तिगत आवश्यकता थी। उम्मीदवार टू नरेश अगले स्तर को दिखाते हैं, ग्राहक के लिए नए आवश्यकताओं को अनुमान लगाना और बनाना। शायद सन्यासी के पास कंघी की आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी इसका उसे कैसे फायदा हो सकता है जब आप ग्राहक को उनके व्यापार के लिए नई संभावनाओं और लाभों के बारे में शिक्षा दे सकते हैं। उम्मीदवार थ्री रमेश सभी का सबसे अच्छा स्तर प्रदर्शित करते हैं। बार बार होने वाली बिक्री और रेफरल के परिणाम स्वरूप होने वाले संबंध। हर कोई विजेता था, साधु, भक्त, रमेश और मिस्टर चौहान। प्रत्येक संभावना को व्यक्तियों के रूप में नहीं, बल्कि उनके संपर्क और उनसे परे नेटवर्क के रूप में भी सोचें।